महराश्ट के अदित्य ठाकरे ने मुख्यमंद्र एकनाशिंदे साब से और देविंद्र पड़नवी साब से ओपन चालेंज करके सवाल पूछा है महराश्ट के जो पाच बड़ी उद्ध्योग थे वो भगा के ले जाने के लिए मूदी को साथ दिया है आप महराश्ट के बेरोजगारों को जो सवाल किया है उसका जवाब दे दो दम है एकनाशिंदे साब में या पड़नवी साब ने पचास खोके एकदम ओक्के करके पानने उद्धो ठाकरे साब की सरकार गिराई और गंदी राजनिती करके सूरत से गोहाटी भाग गए अभी सरकार की जवाब दरी है हमारे महराश्ट की जो युवा है बेरोजगार है उनको रोजगार कब मिलेगे? एकनाशिंदे साब अधित्य ठाकरे साब कहते है शिंदे साब में अगर दम है या किसी ही बंड़कोर जो गद्धारी की है उद्धो ठाकरे साब से शिवसेना से दम है तो आप रिजाइन कर दो राजी नामा दे दो और आप जहां से भी चाहोगे महराश्ट में वहाँ से फिर एक बार चुनाओ लड़ो एक 32 साल का लड़का अगर महराश्ट के मुक्यमंत्री को चालेंज करता है तो बंदे में दम है लेकिन यह बंदक होगा और गद्दारी सरकार फचास खूंकर और एकदम होगे क्या डोंगर क्या दरिया क्या होटेल कैसा सब होगे ऐसी बाते करते हैं उनमें लड़ने का ताकत नहीं है दम नहीं है ये सरकार गद्दारी की सरकार है और अगर आप महराश की हित्व की बात करेंगे तो दम है तो एक बार चुनाओ लड़के देखो फिर देखो दूद का दूदा और पानी का पानी है चालेंज स्विकरने में शिंदे साफ़ड़ेनों साब आप में दम